कहिए कैसे हैं आप? How to be a perfect girl. आज मैं बात कर रही हूँ गर्ल से कि परफेक्ट कैसे बने। देखिए, फैक्ट ये है कि परफेक्ट कोई नहीं होता, पर फैक्ट ये भी है कि अपनी नज़रों में तो हम परफेक्ट यानी अपना बेस्ट वर्जन तो बन सकते हैं ताकि दूसरे हमें पसंद करें। बन सकते हैं कि नहीं बन सकते? बिल्कुल बन सकते हैं। पर अब प्रश्न ये उठता है कि कैसे, वही मैं आज आपको नौ बातें बता रही हूँ, तो आप तैयार हैं सुनने के लिए? पहली बात, हमारी लुक्स। लुक्स अच्छी होनी चाहिए। अब जब मैं लुक्स की बात कर रही हूँ ना, तो बहुत सारों के मन में, आप में से बहुत सारों के मन में आ रहा होगा हमारी लुक्स तो अच्छी नहीं है, वो बहुत खूबसूरत है, या मेरी सहेली बहुत खूबसूरत है, मेरी पड़ोसन, मेरी कज़न बहुत खूबसूरत है, मैं खूबसूरत नहीं हूँ। आ रहा होगा ना ये। मैं उस लुक्स की, उस खूबसूरती की बात नहीं कर रही। देखिए, खूबसूरत लोग ज़रूरी नहीं कि अच्छे हों, पर अच्छे लोग ज़रूर खूबसूरत होते हैं। मैं उस अच्छे की बात कर रही हूँ। हमें बनना है अच्छे। ये जो कॉम्प्लेक्स है ना, इसको तो मन से निकाल दीजिए। देखिए, प्लस माइनस पॉइंट्स तो हर एक में होते हैं। हम क्या करते हैं कि जो प्लस पॉइंट्स हैं हमारे, हमारी जो स्ट्रेंथ है उसको तो हम एक तरफ कर देते हैं, मतलब उसको तो इंपॉर्टेंस ही नहीं देते, और जो माइनस पॉइंट है ना, जो हमें कमियां हैं, उसको गिनते रहते हैं सारा समय और कॉम्प्लेक्स में चले जाते हैं। जबकि ये ना करके जो हमारे प्लस पॉइंट्स हैं हमें उसको उभारना चाहिए। और जहाँ तक अच्छी लुक्स की बात है, अब आप सोच रहे होंगे तो ये थोड़ी ना मतलब है कि खूब सारा मेकअप कर लिया, ब्रांडेड कपड़े पहन लिए या महंगे चमकदार कपड़े पहन लिए, चलो जी हो गए हम खूबसूरत, ऐसे थोड़ी ना होता है। सिंपल लुक्स भी तो अट्रैक्टिव बनाती हैं। हम प्रॉपरली ड्रेस्ड अप होंगे, है ना, और कपड़े साफ सुथरे पहने होंगे, अपनी पर्सनल हाइजीन का हमने ख्याल रखा होगा, बाल अच्छे से बने होंगे, चेहरे पे प्यारी सी स्माइल होगी, हल्की सी स्माइल होगी, तो किसको नहीं अट्रैक्ट करेंगी, सबको अट्रैक्ट करेंगी। वैसे इस बारे में मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, how to be more attractive, इसका लिंक मैं नीचे दे रही हूँ, वो भी आप ज़रूर देखना। अब आता है दूसरा पॉइंट। दूसरी बात, हमें समझदारी, हमें मैच्योरिटी दिखानी है ताकि हमारी बातों से इंटेलिजेंस झलके। जैसे सुंदरता हमेशा नहीं रहती ना, एक ना एक दिन ढल जाती है, वैसे ही जो सुंदर चेहरे होते हैं ना वो भी हम भूलने लग जाते हैं, पर जो बातें होती हैं ना वो हम बहुत लंबे समय तक याद रखते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि जब हम बात करें बहुत समझदारी से करें। देखिए, जो हमारी बॉडी लैंग्वेज है उससे तो मैच्योरिटी झलकनी चाहिए, और जो हमारी बातचीत का तरीका है ना उससे हमारी इंटेलिजेंस, समझदारी।
हम किसी से बात कर रहे हैं, हमारे हाव भाव बड़े अजीब से हैं, हम जैसे एक लड़की है दूसरे लड़की के कंधे पे हाथ रख के खड़ी है, मतलब अजीब सा बिहेव कर रही है, एक दूसरी बात कर रही है तो पहली लड़की फ़ोन पे बात की जा रही है, वो ध्यान ही नहीं दे रही वो क्या बोल रही है क्या नहीं बोल रही। ये हाव भाव, इन चीज़ों को हमने करना है अवॉइड। और जब भी बात करनी है बहुत ध्यान से सुनना है, आई कॉन्टैक्ट बना के सुनना है, स्माइल के साथ सुनना है, ध्यान से सुनना है, मतलब खुद कम बोलना है और जब बोलना है काम का बोलना है। सामने वाला जो बोल रहा है उसकी बात को सुनकर अपने व्यूज़ भी देने हैं। और जब भी बात करनी है बहुत डिसेंटली, ऐसे एक्साइटेड होके, ऐसे ज़ोर ज़ोर से बोल के या ऐसे शो ऑफ करके, मतलब कई बार होता है ना लड़कियां इतराती बहुत हैं, इतरा इतरा के बोलती हैं, ये चीज़ भी नहीं करनी। इस चीज़ को देख के तो लोग दूर भागते हैं। हाँ, जहाँ हम अच्छे हुए, जहाँ हमने प्रॉपरली बात की, जहाँ हमने प्रॉपर किसी से बात सुनी, तो लोग ज़रूर अट्रैक्ट होते हैं। फिर लोग ज़रूर हमसे बात करना, हमसे बात सुनना पसंद करते हैं। देखिए ये जो लफ्ज़ होते हैं ना, इनका इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये हमारी परवरिश के प्रमाण पत्र हैं। पता है आपको? आपने भी बहुत बार नोट किया होगा ना, जब कुछ बात हो जाती है, क्या तुम्हारे मम्मी पापा ने ये नहीं सिखाया, सीधा बात किस पे आती है? पेरेंट्स पे आती है। तुम्हारे मम्मी पापा ने कुछ नहीं सिखाया क्या तुमको? तो जो जब हम बात कर रहे हैं ना, बहुत सोच समझ के, क्योंकि परवरिश का प्रमाण पत्र है ये। अब आती है तीसरी बात, आत्मनिर्भर हो, यानी अपनी ज़रूरतों के लिए ना दूसरों के ऊपर निर्भर ना रहें, दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट ना रहें, इंडिपेंडेंट रहें। कैसे? जैसे मान लीजिए एक लड़की है, वो भले ही जॉब के लिए या चलिए पढ़ाई के लिए वो हॉस्टल में रह रही है मान लीजिए, है ना, तो वहाँ पर उसको कुछ काम आता ही नहीं है। मतलब जैसे मान लीजिए कपड़े ही धोने हैं या चाय बनानी है या रूम साफ करना है, तो वो हर चीज़ के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये काम पहले ही आने चाहिए। कितनी बार ऐसे होता है कि जैसे हॉस्टल में रह रहे हैं, कपड़े धोने आते नहीं हैं और हफ्ते दस दिन बाद या पंद्रह दिन बाद जब भी घर जाना है तो पूरा बैग भर के लेके जा रहे हैं उन कपड़ों का, गंदे कपड़ों का, कि भाई घर पे धुलेंगे, मम्मी धोएंगे, मुझे तो आते नहीं है धोने, सीधी सी बात है। कितनी बार ऐसा होता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके काम खुद आने चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे खाना बनाना हो गया, अभी थोड़ी-थोड़ी चीज़ें तो आनी चाहिए। ये तो मैं बात कर रही हूँ ना कि किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना हो, मतलब खुद आना चाहिए। अगर नहीं आता तो आज से ही थोड़ा-थोड़ा करके सीखना शुरू कर देना चाहिए। फिर अगर जॉब कर रहे हैं, मान लीजिए फाइनेंशियली आप इंडिपेंडेंट हैं, बहुत अच्छी बात है। और अगर नहीं कर रहे जॉब तो सोचना चाहिए कि मैं भी किस तरह से क्या-क्या काम कर सकती हूँ, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अपने पैरों पे खड़ा होना यकीन मानिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को आप समझिए। कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, जॉब कर रहे हैं बेस्ट है, और नहीं कर रहे तो आप ऐसा क्या काम कर सकते हैं कि आप भी कुछ इनकम को जनरेट कर सकें, ज़रूर सोचिएगा। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, फोर्थ पॉइंट, हमें स्ट्रॉन्ग और कॉन्फिडेंट बनना है। जो कोई प्रॉब्लम हमारे सामने आती है ना, कोशिश ये करनी है कि हम ही उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें, हम ही उसका हल निकालें। हम क्या करते हैं, डरे सहमे रहते हैं। जैसे एक लड़की है, कॉलेज जाना है तो पापा ही छोड़ के आएंगे, जॉब पे जाना है तो सुबह पापा ही छोड़ के आएंगे, पापा कहीं बिजी हैं तो आज छुट्टी ले ली जॉब की, मतलब इतना डरे सहमे रहते हैं। हम घर से बाहर निकलते नहीं, मार्केट तक भी जाना हो ना तो मम्मी को साथ लेके जाएंगे, मतलब इस तरह से करते हैं हम। तो ये चीज़ तो नहीं होनी चाहिए। हाँ, पर इसी के साथ साथ ओवर कॉन्फिडेंट भी नहीं होना कि जैसे मान लीजिए रात को एक फ्रेंड के घर पार्टी है, बारह एक बज जाएंगे, पता है इतनी लेट हो जाएंगे, कोई बात नहीं मैं आ जाऊंगी, मैं नहीं डरती किसी से, ये चीज़ भी नहीं होनी चाहिए। जहाँ हो सके हो सके उस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट ये कि जब बात सेल्फ रिस्पेक्ट की होना तो कॉम्प्रोमाइज़ कभी नहीं करना, कॉम्प्रोमाइज़ कभी नहीं करना। आप चाहे स्टूडेंट हैं, आप चाहे जॉब करते हैं, आप बेशक घर पे रहते हैं, पर ये जो कॉम्प्रोमाइज़ है ना, ये नहीं करना। देखिए, आप लविंग हैं, केयरिंग हैं, सबका ख्याल रखती हैं, बिल्कुल ठीक बात है और बहुत अच्छी बात है, पर अपनी बाउंड्रीज भी सेट करनी चाहिए। भाई हमने इस लिमिट तक जाकर किसी की हेल्प करनी है, इस लिमिट तक जाकर हमने ये करना है, मतलब अपनी बाउंड्रीज सेट करनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि कई बार लोग नाजायज़ फ़ायदा उठा लेते हैं, तो ना कहना भी आना चाहिए, मतलब थोड़ा सा अपने रवैये में, अपनी नेचर में थोड़ी सी सख्ती भी रखनी चाहिए। वो कहते भी हैं ना कि मिजाज में थोड़ी सी सख्ती भी ज़रूरी है। लोग तो पी जाते समुंदर अगर खारा ना होता, लोग तो छोड़ते नहीं हैं। इसलिए अपने जो होता है ना, अपनी बाउंड्रीज, अपनी लक्ष्मण रेखा, ये तो बिल्कुल ही बना के रखनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। मतलब दूसरों को खुश करने के चक्कर में खुद कुछ हम ऐसा कर जाएं जो कि सारी ज़िंदगी हमें कचोटता रहे, उसका क्या फ़ायदा है। इसलिए जो चीज़ नहीं सही लग रही उसको clear cut, clear cut no कहना है कि नहीं। वैसे ना ना कहना भी आना चाहिए, इस बारे में भी वीडियो बनाई हुई है, मैं उसका लिंक नीचे दे रही हूँ, वो भी आप ज़रूर देखना। अब आता है six point. Six point, organise रहना। जितना हम व्यवस्थित रहेंगे, हर एक चीज़ अपनी सही ढंग पे रखी होगी, हमारे टाइम फिक्स होगा, हमारा टाइम टेबल होगा, सब कुछ बिल्कुल टाइम के अकॉर्डिंगली, बिल्कुल जो हमने सेट किया हुआ है, ऑर्गेनाइज्ड है हम, उस हिसाब से चल रहा है, तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। और जहाँ सब कुछ मैस हो गया, जो कि अक्सर होता है, मतलब सब कुछ गड़बड़ झाला हो जाता है, उससे सब कुछ मतलब गड़बड़ आ जाता है। मैं बताती हूँ, जैसे मान लीजिए आपको एक दवाई लेनी है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल, और वो बहुत ज़रूरी है, अभी लेनी है, आपको मिल ही नहीं रही।
वो क्यों नहीं मिल रही? क्योंकि पता ही नहीं कहाँ रखी है। मतलब हम ऑर्गेनाइज नहीं है ना, हमारी एक जगह नहीं है कि हमने दवाई यहीं रखनी है, तो वो ढूंढे जा रहे हैं हम कि कहाँ रखी है, मिल नहीं रही, मिल नहीं रही। अच्छा, उस चक्कर में क्या हो रहा है, आप दवाई ढूंढ रहे हैं, एक तो ज़रूरी चाहिए, एक मिल नहीं रही, मतलब टाइम भी वेस्ट हो रहा है, एनर्जी वेस्ट हो रही है। उस टाइम पर आप कुछ और काम भी कर सकते थे, है ना। अब दवाई वो मंगानी भी पड़ेगी, मतलब वो इतनी ज़रूरी है कि वो मंगानी पड़ेगी क्योंकि वो मिल ही नहीं रही है। अब पैसे खर्च हो गए। और वहीं पे अगर हमें पता होता है कि हमें ये दवाई चाहिए, हमने ये डब्बे में रखी हुई है, डब्बा निकाला, हमारी एनर्जी, टाइम, मनी सब सेव हो गया ना, कुछ वेस्ट तो नहीं हुआ ना, और लाइफ क्या हुई, स्मूथ हो गई। स्मूथ ही होगी ना ऐसे तो लाइफ, फिर हम अपने काम आराम से कर सकते हैं ना, फिर वो स्ट्रेस, वो टेंशन, वो वो कुछ नहीं होगा। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ऑर्गेनाइज्ड रहें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आता है seventh point, knowledge is power. Knowledge, हमें जो है ना पढ़ाई की इम्पोर्टेंस समझनी पड़ेगी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब ये जो एज है ना हमारी, स्टडी कर रहे हैं जब हम, पूरा फोकस, पूरा ध्यान बस पढ़ाई पे लगा दीजिए। यकीन मानिए अगर आपने पूरी तरह से पढ़ाई पे ध्यान लगाया ना, आगे की पूरी लाइफ बहुत बढ़िया बीतेगी आपकी। और जहाँ पे पढ़ाई पे ध्यान नहीं लगाया, मतलब इधर उधर चीज़ों में ध्यान बट गया, फिर बहुत प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मतलब इसकी इम्पोर्टेंस को समझना। आपने देखा होगा जैसे अगर आप स्टूडेंट हैं, दिन रात पेरेंट्स टोकते रहते हैं, पढ़ लो पढ़ लो, कुछ बन जाओगे, सो रहे हैं तो उठ जाओ उठ जाओ, पढ़ लो पढ़ लो। वो इसीलिए कहते हैं, उनकी बात का बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है, वो भला चाहते हैं आपका, इसलिए कहते हैं बार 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 टोकते हैं कि पढ़ लो पढ़ लो। तो इसकी इम्पोर्टेंस को समझिए। ये जो मैंने इतनी सारी बातें की ना कि हम स्ट्रॉन्ग बने, इंडिपेंडेंट बने, ये जब तक हम एजुकेटेड ही नहीं होंगे, पढ़े लिखे नहीं होंगे, ये सब चीज़ें बेमानी है, कोई फ़ायदा नहीं है इसका। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि हम पढ़ाई पे पूरा ध्यान दें। अब आता है एट्थ पॉइंट, रिलेशनशिप को इम्पोर्टेंस देनी है। देखिए रिश्ते बनाना बहुत आसान है, रिश्ते बनाना उतना ही आसान है जितना मिट्टी से मिट्टी पर मिट्टी लिखना, कोई मुश्किल है? और निभाना उतना ही मुश्किल है जितना पानी से पानी पर पानी लिखना। तो हम जो रिश्ते बनाते हैं, पहली बात तो जो बन रहे हैं उसको हम निभाएं, मतलब रिश्तों की अहमियत समझें और फिर उसको निभाएं। देखिए एक लड़की है ना, उसकी लाइफ में अलग-अलग रिश्ते आते हैं। जब वो घर में जन्म लेती है तो किसी की बेटी होती है, किसी की बहन बनती है, ठीक है, बड़ी होती है फिर चलो फ्रेंड सर्कल में आ गई, किसी की दोस्त बन गई, सहेली बन गई, ठीक है, फिर और बड़ी हुई, फिर शादी हो गई तो किसी की बहू, किसी की वाइफ, फिर आगे मदर का रोल, फिर आगे सास का रोल, बहुत रोल्स निभाती है। इसलिए रिश्तों की अहमियत समझनी चाहिए और उनको निभाना भी आना चाहिए। मतलब सिर्फ समझने से कुछ नहीं होगा, निभाना भी आना चाहिए। तो जब भी बात करें आराम से सुने, फिर समझें, समान अनुभूति रखें, प्यार से बात करें, रिस्पेक्टफुली बात करें। ये चीज़ तो देखिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो बुराई चुगलियाँ हैं इनसे तो बहुत दूर रहिए, इनमें तो कुछ नहीं रखा, मतलब सिवाय टाइम वेस्ट करने के, अपनी लाइफ स्पॉइल करने के कुछ नहीं रखा। कई बार हम ये बोलते भी हैं ना कि उसने बोल दिया था, वो ऐसी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप खुद पे कंट्रोल कीजिए। देखिए जब तक मन कैकई ना होना, कोई मंथरा कान नहीं भर सकती, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। जब तक मन कैकई ना हो, कोई मंथरा कान नहीं भर सकती। ये चीज़ बहुत ज़रूरी है अच्छी लाइफ के लिए। अपने प्रिंसिपल्स रखो ना आप, अपनी वैल्यूज़ रखो ना आप, उस पर चलो आप। ये चीज़ें ना हमारी रेपुटेशन बताती हैं। जैसे कि मान लीजिए एक लड़की है, बहुत काइंड हार्टेड है, तो हमेशा उसको उस नाम से याद रखा जाएगा कि ये तो बहुत, इसके पास कोई प्रॉब्लम लेके चले जाओ, ये सॉल्व कर देती है, बहुत काइंड हार्टेड है, ये हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहती है। तो यही बात मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि अपने जो वैल्यूज़ हैं उसको स्ट्रॉन्ग, मतलब उनको मजबूत बनाना है, अपने प्रिंसिपल्स को, उनको डेवलप करना है। अगर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो उनको डेवलप कीजिए, बहुत फ़र्क पड़ेगा। और अब आता है नाइन्थ पॉइंट, और वो ये कि लाइफ में कोई ना कोई पर्पस ज़रूर होना चाहिए। देखिए ज़िंदगी मिली है तो कोई मकसद भी होना चाहिए ना, सिर्फ सांस लेकर वक्त गंवाना तो कोई ज़िंदगी नहीं। और जो नाम पहचान भले ही छोटी हो पर वो अपनी हो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए जो हमारे इंटरेस्ट हैं, मतलब जिस चीज़ में हमें इंटरेस्ट है, जो हमें करना अच्छा लगता है, जो हमारी स्किल्स हैं या जो हमारी एबिलिटीज़ हैं, हम उन पर फोकस करके, उनके ऊपर कंसंट्रेट कर कर हम उसको आगे बढ़ाएं। देखिए एक सेंस ऑफ अचीवमेंट होती है ना कि मुझे मिला है, मतलब पहचान तो आपकी बनेगी, क्यों नहीं बनेगी, लोग जानेंगे आपको, क्यों नहीं जानेंगे आपको। और एक जो होता है ना कि मुझे मिला है, देखो मैंने इसको अचीव किया है, वो होगा। तो आप देखिए कि आप क्या कर सकती हैं। चुपचाप खामोशी से मेहनत करते रहिए, देखिए एक दिन सफलता शोर मचा देगी, एक दिन सफलता शोर मचा देगी। वैसे आप बताइए आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो एक बेल आइकॉन है इसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ ना, आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।